नमस्कार साथियों, Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी चर्चा का विषय क्या है आइए देखते हैं। हम जो है बात कर रहे हैं एग्जाम सर्विस मिशन 2023 सन 2023 में छत्तीसगढ़ बोर्ड की जो एग्जाम्स हैं और विशेष तौर पर 11 मार्च जब आप Physics का एग्जाम दे रहे होंगे, इसके लिए जो आपकी विशेष तैयारी है वो मैं आप तक के लिए लेके आया हूं। हम कर रहे हैं तैयारी, पूरे के पूरे चैप्टर, सारे के सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हम तेजी से रिवाइज करेंगे। ये वो उन बच्चों के लिए है जिन्होंने, जैसे कि Abhipsa के प्लेटफॉर्म के बारे में मैं बात करूं तो लाखों बच्चों ने हमारे एप्लीकेशन में सब्सक्रिप्शन लिया और हमसे साल भर तक रेगुलर पढ़ाई की। तो मैं सबसे पहले आप सभी का धन्यवाद करना चाहूंगा कि आप लोगों ने हमारा इंकरेजमेंट किया, हम लोगों को उत्साह बढ़ाया। लेकिन अब इन बच्चों ने जब पूरा कोर्स पढ़ा हुआ है उसके बावजूद जब ये कम समय में पूरा सिलेबस कंप्लीट करना चाह रहे होंगे तो उनके लिए जो है हम ये विशेष जो है सीरीज लेके आए हैं। यूट्यूब में ये सारी वीडियोस आपके लिए उपलब्ध रहेंगी, लेकिन आपको हमारे एप्लीकेशन के थ्रू हर एक वीडियो के दौरान या उसके बाद हमसे प्रश्नोत्तर करने, हमसे अपने डाउट सॉल्विंग करने और अपनी प्रॉब्लम्स बताने का मौका मिल रहा होगा। तो आप जल्दी से जल्दी क्या कीजिए कि एप्लीकेशन से ही ये वीडियो देखने का प्रयास करें और अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो भैया सब्सक्राइब कर लो हमारा चैनल, क्योंकि हम आपके साथ में रहने वाले हैं पूरे एग्जाम के आखिरी दिन तक। तो चलिए आइए बढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आज हमारा चैप्टर क्या है, स्थिर वैद्युतिकी। स्थिर वैद्युतिकी क्या है? ये जो है चैप्टर नंबर वन है, मतलब अध्याय अध्याय एक है और अध्याय एक होने के साथ साथ ये यूनिट नंबर वन का हिस्सा है। अब यूनिट नंबर वन का हिस्सा है, इसको कैसे समझें, तो आइए देखते हैं। ये पाठ्यक्रम है, छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा दिया हुआ पाठ्यक्रम है। हम लोगों ने सीधे उनकी वेबसाइट से ही उठाया है। इकाई एक में हमारे पास में दो चैप्टर हैं, अध्याय एक विद्युत आवेश तथा क्षेत्र और अध्याय दो स्थिर विद्युत विभव एवं धारिता। ठीक है, अब यहां पर जो है हम सिलेबस देख ले रहे हैं। इस सिलेबस में जो है आपको क्या-क्या पूछा जाएगा, अध्याय एक में आपसे क्या-क्या उम्मीदें की जाती हैं कि आपको आनी चाहिए, ये चीजें मैंने यहां पर लगा दी हैं। लेकिन भाई ये जो है मैं आपको पढ़ा देता हूं, आपके लिए ज्यादा आसान रहेगा। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहली बात, सबसे महत्वपूर्ण बात, सबसे इजी बात, घर्षण। भाई आवेश क्या होता है? आवेश के बारे में हम एक बात कर सकते हैं कि आवेश किसी पदार्थ का मूलभूत गुण है, मूलभूत गुण है। उसके बाद में अगली बात क्या हो गई, किसी पदार्थ में आवेश की उपस्थिति होने के कारण वह किसी दूसरे आवेशित पदार्थ पर बल लगाने में सक्षम हो जाता है।
एक नंबर का अगर क्वेश्चन पूछता है तो आप बता दोगे क्या आवेश किसी पदार्थ का मूलभूत गुण है और आवेश की उपस्थिति में वह पदार्थ किसी दूसरे पदार्थ पर जिसके पास भी आवेश हो उस पर बल लगाने में सक्षम हो जाता है। क्योंकि बल दो प्रकार के हम लोगों ने देखे, कैसा, पहला आकर्षण का बल और दूसरा है प्रतिकर्षण का बल। तो हमको समझ में आया कि हमारे आवेश भी दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से प्रकार के आवेश होते हैं? धनात्मक एवं ऋणात्मक आवेश होते हैं। इसके बाद में हम बलों की चर्चा कर लेते हैं। समान आवेशों के बीच में, समान आवेशों के बीच में प्रतिकर्षण का बल लगता है। तो समान आवेशों के बीच में प्रतिकर्षण का बल लगता है और विपरीत आवेशों के बीच में आकर्षण का बल लगता है। तो यहाँ पर जो है अगर धनात्मक ऋणात्मक है तो आकर्षण लगेगा, धनात्मक धनात्मक है तो प्रतिकर्षण होगा, ऋणात्मक ऋणात्मक है तो भी प्रतिकर्षण होगा। एक आखिरी बात कि इसकी इकाई क्या होती है, तो आवेश को हम हमेशा कूलम्ब में प्रदर्शित करते हैं। कूलम्ब ये इसकी इकाई है, कूलम्ब। ठीक है, तो हम लोगों ने ये सारी चीजें सीखी। अब हम आवेश उत्पन्न कैसे करते हैं? आवेश उत्पन्न करने के तीन तरीके हैं भाई हमारे पास, घर्षण, प्रेरण, चालन। घर्षण क्या होता है कि जब भी हम किन्हीं दो वस्तुओं को आपस में रगड़ रहे होते हैं, जब भी हम किसी दो वस्तुओं को आपस में रगड़ रहे होते हैं तो ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होती है। ये ऊष्मीय ऊर्जा किसी भी पदार्थ के कक्षा में घूम रहे इलेक्ट्रॉनों को क्या कर देती है, उत्तेजित कर देती है। ये इलेक्ट्रॉन यदि यहाँ से निकल कर जाएँगे तो हमको जो है chemistry से क्या पता है भैया कि किसी भी पदार्थ में आवेशों का जो है, भाई सोडियम ले लो तो सोडियम में जो है 11 इलेक्ट्रॉन है और 11 प्रोटॉन है, तो इस प्रकार से वो कुल मिला के कैसा होता है, उदासीन होता है। लेकिन जब हम लोगों ने इलेक्ट्रॉनों को उत्तेजित किया तो फिर 11 प्रोटॉन वाले सोडियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकल के चला गया, उसके पास में सिर्फ 10 इलेक्ट्रॉन बचे और ये एक धनात्मक आवेश प्राप्त कर लेगा। ये निकला हुआ इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन भागा है वो कहाँ जाएगा, मान लेते हैं वो क्लोरीन के पास में गया। क्लोरीन के पास में कुल मिला के 17 इलेक्ट्रॉन पहले से होते हैं और 17 प्रोटॉन भी पहले से होते हैं। तो क्लोरीन मुख्य रूप से जो है, क्लोरीन मुख्य रूप से जो है कैसा होता है, उदासीन होता है। लेकिन इस इलेक्ट्रॉन के आ जाने के बाद में क्लोरीन के पास में 17 प्रोटॉन जो कि पहले से ही थे, लेकिन अब 18 इलेक्ट्रॉन हो गए, तो अब यहाँ पर ऋणात्मक आवेश आ जाएगा। तो घर्षण द्वारा आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है। दूसरी बात है प्रेरण। प्रेरण क्या होता है, तो भैया ये है कि अगर हमारे पास में कोई पहले से आवेशित पिंड हो तो हमको पहले ही पता है कि आवेश जो है विपरीत आवेश आकर्षण और समान आवेश प्रतिकर्षण का बल अनुभव करते हैं। इसलिए अगर ये पिंड धात्विक हो और इसमें जो है कुल मिला के कोई आवेश ना हो, मतलब ये मूल रूप से ये उदासीन हो, तो ऐसी स्थिति में इसमें के सारे के सारे ऋणात्मक आवेश आकर्षण के कारण इस दिशा में जो है इकट्ठे हो जाएंगे और सारे के सारे धनात्मक आवेश प्रतिकर्षण के कारण दूसरी दिशा में इकट्ठे हो जाएंगे। अब यदि हमको इसको ऐसे ही हटा देंगे तो ये फिर से मिल जाएंगे, लेकिन अगर हम लोगों ने इसे क्या किया, अर्थिंग कर दिया, पृथ्वी से कनेक्ट कर दिया, तो ये धनात्मक आवेश पृथ्वी के अंदर से कुछ इलेक्ट्रॉन्स खींच लेंगे और खुद में अपने आप में क्या हो जाएंगे, अपने आप में उदासीन हो जाएंगे। लेकिन अब जो है अगर हम लोगों ने ये अर्थिंग पहले हटाया और उसके बाद में वो आवेश भी हटा दिया, तो यहाँ के सारे के सारे धनात्मक आवेश वो तो पहले से क्या हो चुके हैं, पहले से उदासीन हो चुके हैं, और इसके अंदर बचा क्या, सिर्फ ऋणात्मक आवेश। तो इस प्रकार से प्रेरण द्वारा भी हम आवेशों को उत्पन्न कर सकते हैं। ये दूसरा तरीका हो गया। अब तीसरा तरीका क्या होता है, घर्षण प्रेरण के बाद में चालन होता है। चालन की स्थिति में हम क्या करते हैं कि ये एक ऋणात्मक आवेशित पिंड है और अगर हम लोगों ने अनावेशित कोई दूसरा पिंड लेके आ गए यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर हम एक दूसरा पिंड लेके आएंगे जिसके पास में कोई आवेश नहीं है, लेकिन इसमें से आधे इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ चले आएंगे और इस प्रकार से दोनों पिंडों के पास में ऋणात्मक आवेश हो जाएगा। ये जो आवेश हुआ ये वास्तव में इलेक्ट्रॉनों के एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने के कारण हुआ, इसे हम चालन कहते हैं। तीन प्रकार के आवेश हम लोगों ने समझे, मतलब आवेशों को उत्पन्न करने के तीन तरीके समझे। हम बढ़ेंगे आगे और अब हमारे पास में है, क्या इन आवेशों के पास में कोई विशेष गुण होता है, अगर होता है तो क्या होता है, और उसके बारे में हम बात करेंगे। आवेश की उत्पत्ति कैसे होती है, आवेशों की उत्पत्ति घर्षण, चालन और प्रेरण द्वारा होती है, ये चीज तो हम लोगों ने जान ली। अब हमको ये समझना है कि इनके गुणधर्म क्या हैं, विद्युत आवेशों के गुणधर्म। अभी आप यहाँ क्या देख रहे हैं, यहाँ एक जो है पीडीएफ में आपको जो है विशेष तौर पर ये सारी चीजों को डिटेल में समझाया गया है। ये ऐसा जो है पीडीएफ है जहां पर जो है आपको सरल भाषा में समझाया गया है, इसके साथ में माइंड मैप आपको उपलब्ध होगा और इसके साथ साथ जो है अगर आप अपने हमारे एप्लीकेशन के थ्रू पढ़ाई कर रहे हैं तो टीचर की क्लासेस तो आपको मिल ही रही है, उसके साथ साथ मेंटरशिप भी मिलती है। मतलब यदि आपको पढ़ाई के अलावा कोई जो है कंफ्यूजन है, जैसे किस कॉलेज में जाया जाए, कैसे अपने करियर का चुनाव किया जाए, तो ये सारी सुविधाएं आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म में मिलती है, वो है Abhipsa. तो आपको क्या करना है, हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और वहां जो है सब्सक्राइब करने के बाद में, और अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं भी किया तब भी आपको जो है बहुत सारी चीजें वहां पर मिलती हैं जो आपको एक बेहतर एग्जामिन एग्जामिनेशन का जो है अनुभव देगी। तो चलिए देखते हैं योज्य प्रकृति क्या है, प्रवृत्ति क्या है। भाई आवेश जो है, जैसे हम लोगों ने देखा धन पांच कूलम, ऋण दो कूलम, हाँ धन सात कूलम, इस तरीके से जो आवेश होते हैं वो धनात्मक और ऋणात्मक दोनों होते हैं। जब हमको इनको जोड़ना है तो उनके चिन्हों के साथ जोड़ेंगे और कुल मिला के कुल नेट चार्ज जो है वो क्या हो जाएगा, देखिए पांच में से दो गया बचा तीन, और तीन और सात मिलके दस हो गया, तो धन दस कूलम यहाँ पर आवेश आ जाता है। मतलब ये है कि हम जो है सामान्यतः आवेशों को सामान्य बीजगणितीय तरीकों से जोड़ सकते हैं। दूसरा है संरक्षण। संरक्षण का मतलब ये होता है कि जो भी आवेश होते हैं वो सदैव संरक्षित होते हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि धनात्मक और ऋणात्मक आवेश सदैव जोड़े में ही उत्पन्न होते हैं और जोड़े में ही नष्ट किए जा सकते हैं। इनको, इनकी संख्या को हम धन और ऋण आवेश अलग-अलग नहीं हो सकते। ये पूरे ब्रह्मांड की बात कर रहा हूं, पूरे ब्रह्मांड में आपके पास में जितने ऋणात्मक आवेश हैं उतने ही धनात्मक आवेश होंगे, और ये ही उसके संरक्षण का नियम है। आवेश न तो जोड़े में ही जो है हमेशा नष्ट किया जा सकता है और जोड़े में ही उत्पन्न किया जा सकता है। इकलौते आवेश को उत्पन्न करना असंभव है। ये हम लोगों ने कब देखा? जब हम लोगों ने सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन निकाल के क्लोरीन में डाला, सोडियम धनात्मक आवेश हो, आवेशित हो गया और क्लोरीन ऋणावेशित हो गया। ये इसी संरक्षण के नियम की पुष्टि है। आगे देखेंगे क्वांटीकरण। क्वांटीकरण का मतलब होता है <coughs> सीधे सीधे सूत्र लिखो फिर याद करना, Q बराबर NE। अब देखिए जो आवेश है वो न्यूनतम, सबसे छोटा जो आवेश है <coughs> जो सबसे छोटा आवेश है उस आवेश का भी जो है मान इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर होता है। उससे छोटा जो है हमको कोई आवेश नहीं मिलेगा और हम इलेक्ट्रॉन के आवेश को तोड़ भी नहीं सकते। तो हमको जो है कहीं पर भी जो भी आवेश मिला मिलता है वो हमेशा इलेक्ट्रॉन के आवेश के पूर्णांक गुणनफल के बराबर होगा। अब इलेक्ट्रॉन का आवेश होता कितना है? एक दशमलव छह गुणा दस के घात ऋण उन्नीस कूलम। ये ही वो आवेश है जो न्यूनतम हम मतलब स्वतंत्र रूप से पाया जा सकता है। अब आपसे जो है प्रश्न ये पूछा जाए कि एक पिंड में छह दशमलव पांच गुणा दस की घात छह दशमलव पांच गुणा एक दशमलव छह गुणा दस की घात ऋण उन्नीस कूलम आवेश है कि नहीं है। मतलब अगर आपसे ये पूछा जाए कि इसको जो है देख के बताइए कुछ, आप इसमें जो है कमेंट करो, तो आप देखेंगे कि छह दशमलव पांच ये तो n नहीं है, ये तो n नहीं है क्योंकि n होना चाहिए पूर्णांक और ये दशमलव वाली संख्या है, और ये आवेश एक दशमलव छह गुणा दस के घात ऋण उन्नीस ये चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो ये ये आवेश होने का चांस ही नहीं है, ये जो है संभव ही नहीं है। आखिरी गुण ये है कि इलेक्ट्रॉन हमेशा जो है मतलब जो आवेश है वो हमेशा द्रव्यमान के ऊपर बैठकर ही चलता है। इसका क्या मतलब हुआ भाई? आप लोगों ने जब देखा कि सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर भाग गया, तब उसमें से आवेश तो गया ही, लेकिन इलेक्ट्रॉन का अपना द्रव्यमान होता है नौ दशमलव एक गुणा दस के घात गुणा दस की घात ऋण इकतीस किलोग्राम। तो ये जो इलेक्ट्रॉन का आवेश है ये मतलब आवेश के साथ साथ इलेक्ट्रॉन का ये द्रव्यमान है ये भी तो स्थानांतरित होगा। हमेशा आवेश द्रव्यमान के ऊपर बैठकर ही जाता है, वो स्वतंत्र रूप से विचरण नहीं कर सकता। इस गुण का जो है उपयोग करके आपसे क्या पूछा जाएगा, ये दो बिल्कुल समान जो है पिंड है, एक को धनावेशित और एक को ऋणावेशित किया गया। अब इसमें क्या अंतर आएगा, उनमें आवेशों का अंतर आएगा, उसके साथ साथ दोनों के द्रव्यमान में भी अंतर आएगा। धनावेशित जो पदार्थ है उसके द्रव्यमान में कमी आएगी और ऋणावेशित पदार्थ द्रव्यमान में उसकी वृद्धि होगी। ये सारी चीजें हम बहुत तेजी से इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि हमको जो है जल्दी से जल्दी 11 मार्च से पहले पहले सिलेबस कंप्लीट करके रिवीजन करना है। आगे देखते हैं कूलम्ब का नियम क्या है। कूलम्ब का नियम कहता है कि दो आवेशों के बीच में एक बल लगता है और ये बल जो है वो दोनों आवेशों के परिमाण के समानुपाती होता है। मतलब जैसे जैसे इनका परिमाण बढ़ता जाएगा आवेशों का, वैसे वैसे उनके बीच का बल बढ़ेगा। दूसरी चीज, ये उनकी दूरी के बीच के दूरी के वर्ग के जो है बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब ये है कि जैसे जैसे हम दूरी बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे बलों का मान कम होता जाएगा। इन दोनों चीजों को जोड़ दिया हम लोगों ने तो F बरा F is proportional to Q one Q two बटा डी का वर्ग, या हम आर का वर्ग लिख सकते हैं, जो कि हमारे लिए ज्यादा सुविधापूर्ण है। अब जो है हमको ये ये जो आ, भाई अनुपातिक नियतांक है ये हटाना, अनुपात निय हटाना है तो हम लिखेंगे F बराबर K Q one Q two और बटा D का वर्ग। ये क्या है, K K एक अनुपातिक नियतांक है जिसका मान होता है K बराबर K बराबर one by four pi epsilon naught. यहाँ देखिए आपको one by four pi epsilon naught दिखाई दे रहा है और इसका मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ, ये जो है K का मान होता है। अब हमको ये देखना है कि क्या ये जो है और किन चीजों पर ये बल निर्भर करता है। पहला उनके आवेशों के ऊपर, दूसरा उनके बीच की दूरी के ऊपर, और तीसरा वो किस जगह पर रखा हुआ है, मतलब उसके बीच का माध्यम क्या है। इसके बारे में बात करने के लिए हम जो है आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि यहाँ पर सदिश निरूपण के बारे में तीन अंक का प्रश्न आपसे पूछा जाता है, अगर पूछना चाहे तो, तो वो सदिश निरूपण कैसा होता है। यहाँ पर एफ वन टू का मतलब ये है कि अगर हम लोगों ने इसको क्यू वन माना है और इसको क्यू टू माना है तो एफ वन टू का मतलब होगा कि Q1 पर बल दो के कारण, तो force on one due to two, एक पर दो के कारण कारण बल, ठीक है। तो ये जो है अब यहाँ पर जो है एक पर दो के कारण जो बल है उसकी दिशा कैसी होगी, एक को जो है आकर्षित किया जा रहा है तो एक पर जो है दो के कारण बल ऐसी होगी, जबकि एफ वन टू का मान होगा, नहीं एफ टू वन होना चाहिए यहाँ पर, तो एफ टू वन का मान क्या होगा, दो पर एक के कारण बल, और दो पर एक के कारण बल जो है इधर होगा क्योंकि दोनों बल आकर्षण के हैं, तो हमको यहाँ पर समझ में आएगा एफ वन टू जो है वो विपरीत दिशा में है एफ टू वन के, और इस तरीके से हमको जो है न्यूटन के तीसरे नियम की पुष्टि होती है, जो कि कहता है कि प्रत्येक क्रिया के लिए विपरीत दिशा में लेकिन समान परिमाण में प्रतिक्रिया होती है। Every action has equal and opposite reaction. यहाँ पर देखिए एक्शन और रिएक्शन दोनों चीजें हमें नजर आ रही हैं। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि विद्युतशीलता क्या होती है। हम लोगों ने के देखा था, के का मान one by four pi epsilon naught होता है। अब हम के के बारे में एक और बात करते हैं। मान लेते हैं कि हमारे पास दो आवेश हैं, एक धनात्मक एक ऋणात्मक, दोनों के बीच में आकर्षण का बल लग रहा होगा, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग स्थितियां हैं, वो स्थितियों को समझने का प्रयास करें। इनके बीच की दूरी हम लोगों ने नहीं बदली, इन आवेशों का परिमाण हम लोगों ने नहीं बदला, लेकिन अगर मैं यहाँ पर जो है आ, एक स्थिति ऐसी है कि निर्वात यानी कि या तो वहां पर कुछ नहीं है या हवा है, दूसरा मैं वहां पर तेल डाल दूं, तीसरा मैं वहां पर लकड़ी के बुरादे डाल दूं, चौथा वहां पर मैं सीमेंट डाल दूं, या और भी किसी तरीके से मैं माध्यम में बदलाव करता हूं, तो हर माध्यम में बदलाव के साथ-साथ इन दोनों के बीच में लगने वाले बल का मान बदलता जाता है, और वो कौन निर्धारित करता है, के निर्धारित करता है। के एक नियतांक है जिसका मान होता है one by four pi epsilon naught. तो विद्युतशीलता असल में एप्सिलॉन नॉट का मान है। एप्सिलॉन नॉट मतलब ये जो एप्सिलॉन नॉट है ये ही विद्युतशीलता है। इसका जो है मान क्या होता है, eight point eight five into ten to the power minus thirty one. Okay, तो ये निरपेक्ष तो हो सकता है और सापेक्ष हो सकता है। निरपेक्ष का मतलब ये है कि यदि हम जो है किसी भी दो आवेशों के बीच का बल लगा रहे हैं और उसके माध्यम का जो है जो नियतांक है वो हम केवल उसका सीधा सीधा मान निकाल रहे हैं, तो उसको हम निरपेक्ष मान कहेंगे। इसका मान हो सकता है ई आर। और अगर जो है हम बोलते हैं कि किसी भी आ, माध्यम का माध्यम में लगने वाले बल का मान जो है अगर हम किसकी तुलना में कर रहे हैं, किसकी तुलना में, आ, निर्वात की तुलना में कर रहे हैं, तो ई नॉट गुणा मान लेते हैं यहाँ पे कैपिटल के, तो ये हो जाएगा सापेक्ष। निर्वात के सापेक्ष उस माध्यम की विद्युतशीलता का मान जो है ई नॉट के हो जाएगा। अच्छा, परावैद्युतांक क्या होगा? परावैद्युतांक वह संख्या है जो माध्यम के चरित्र के बारे में, माध्यम के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करता है। तो हमको पता है ई आर बराबर के ई नॉट, और इस तरीके से यहाँ पर जो है ये जो के है ये ही परावैद्युतांक है। यहाँ पर के कैपिटल के है, आप ध्यान रखिएगा, और ये एक अच्छा, अब यहाँ पर हम और क्या समझ सकते हैं, हम ये समझ सकते हैं कि क्योंकि जो है निर्वात में बल हम लोगों ने F वैक्यूम ले लिया है और किसी दूसरे माध्यम में बल का मान F मीडियम ले लिया है, तो इनके बीच में जब भी जो है हम बलों का जो है अनुपात निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आएगा one by four pi epsilon naught और यहाँ पर आएगा one by four pi epsilon R. अब इसको अगर हम आगे सॉल्व करेंगे तो ये देखिए वन बाई और वन बाई कट जाएगा, हमको एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन आर ऊपर मिलेगा और एप्सिलॉन नॉट नीचे मिलेगा। या हम बोल सकते हैं कि ये हो जाएगा के गुणा एप्सिलॉन, के गुणा एप्सिलॉन नॉट और पूरे का बटा एप्सिलॉन नॉट, मतलब ये। तो किसी पदार्थ का परावैद्युतांक जो है वो उस पदार्थ में और वैक्यूम में, मतलब निर्वात में दो आवेशों के बीच में जो है जो बल है उसके अनुपात के बारे में बात करता है। ये बात खत्म हुई। आपको जो है इसी तरीके से डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, क्योंकि अभी तो हम जल्दी जल्दी बात कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें छूट रही हैं, लेकिन अगर आपको डिटेल में जो है ये डिस्कशन करना है तो आपको हमारे एप्लीकेशन में आ जाना चाहिए। यहाँ पर आपको सारे के सारे टॉपिक्स की और सारे सब्जेक्ट्स की डिटेल क्लासेस मिलने वाली हैं। यहाँ पर मैं भी मिलूंगा, maths भी है, बायो भी है, chemistry भी है, सारे सब्जेक्ट्स की कंप्लीट डिस्कशन। और आप ही नहीं, लाखों स्टूडेंट्स लोगों ने हम लोगों को अपना प्यार दिया है, हमें अपनाया है, हम उसके लिए भी धन्यवाद करते हैं। और अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब किया है तो आपको भी धन्यवाद।